नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं UKSSSC and UKPSC cracker में। तो उत्तराखंड लोक सेवा आयोग द्वारा जो फॉर्म भरे जा रहे हैं, ठीक है, आप लोग देख सकते हैं असिस्टेंट अकाउंटेंट, फॉरेस्ट गार्ड, पटवारी, लेखपाल। तो काफ़ी कैंडिडेट्स के जो फॉर्म हैं भरने में गलती हो जा रही है, तो उन गलतियों को आप लोग किस तरीके से सुधार पाएंगे इस वीडियो में हम कंप्लीट डिस्कस करेंगे। अब वो गलती किस प्रकार हो सकती है, आप लोग पहले अपने जो है फॉर्म जो आपने भर लिया है उसका एप्लीकेशन फॉर्म को देख लीजिए, आपने सभी जानकारियाँ सही भरी हैं। अगर कोई भी गलती रहती है तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा, ठीक है। रिजेक्ट नहीं भी होता है तो बाद में जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तो वहाँ पे जब वो वेरिफिकेशन होगा तो वहाँ पे आपकी अगर कोई गलती रहती है, भले ही आपने जो डेट ऑफ बर्थ है या आपने जो परसेंटेज बताई है, ठीक है, क्वालिफिकेशन में डेट बताई है, अगर उसमें ऊपर नीचे भी एक दिन का भी अंतर रहता है तो आपका जो फॉर्म है वो रिजेक्ट हो जाएगा। तो इन्हीं सबको सुधारने के लिए आप लोग किस तरीके से कर पाएंगे आवेदन, वो हम बात करेंगे, ठीक है। तो ये सभी फॉर्मों के लिए रहेगा, पटवारी, लेखपाल, आने वाले जितने भी फॉर्म अभी हैं उनके लिए भी, ठीक है। तो जैसे कि हम अभी बात करते हैं असिस्टेंट अकाउंटेंट की, तो काफ़ी लोग फॉर्म भरने में गलती कर दे रहे हैं। तो आप लोगों को क्या करना है, सबसे पहले अप्लाई नाउ का ऑप्शन यहाँ पे दिख रहा होगा, तो इसमें आप लोगों को क्या करना है, जैसे ही हम अप्लाई नाउ के ऑप्शन में गए तो आप लोगों ने तो सारी चीज़ें पहले से भर ली हैं, तो आपको सीधे यहाँ पे लॉगिन करना होगा, ठीक है। तो लॉगिन आप लोग कर लेंगे। इसमें जब आप लॉगिन करेंगे तो जो आपने पहले ईमेल आईडी और पासवर्ड डाला था वो सभी चीज़ें यहाँ पे फिलअप करने के बाद सीधे लॉगिन कर लेंगे। तो जैसे ही आप लोग लॉगिन होंगे तो इसमें आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा, जिसमें कि आप लोग देखिए आपका जो फॉर्म है वो फाइनल सबमिट हो चुका है, उसमें किसी भी प्रकार का जो है करेक्शन नहीं हो सकता। बस उसमें एक ही चीज़ हो सकती है, जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है उसको आप लोग कैंसिल करके दोबारा से जो है अपना एप्लीकेशन फॉर्म को भरें। बस याद रखिए कि जो लास्ट डेट है उससे पहले पहले ये सभी चीज़ें आप लोगों को कर लेनी होंगी, ठीक है। तो इसका एक ही उपाय है कि आपको अपने फॉर्म को जो है कैंसिल करना होगा, ठीक है। तो इसमें आप लोग सीधे कैंसिल माई जो आपका ये एप्लीकेशन है इसको आप लोग कैंसिल करेंगे, ठीक है। तो इसमें आप लोग पढ़ सकते हैं, मैं अपने ऑनलाइन आवेदन पत्र को रद्द करने के लिए अपनी सहमति देता हूं या देती हूं। मैं यह भी घोषणा करता हूं कि भविष्य में मेरे द्वारा रद्द किया गया ऑनलाइन आवेदन पत्र पर कोई दावा नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो ये आपको डिक्लेरेशन दे देना होगा, इसमें आप लोग टिक करेंगे और प्रोसीड टू कैंसिल के ऑप्शन में जो आप लोग क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो इसमें घबराने की कोई बात नहीं है, कोई भी आपका जो है इसमें दिक्कत नहीं होने वाली। आप दोबारा से उसी ईमेल आईडी से, उसी फ़ोन नंबर से आप अपना दोबारा से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो देखिए अब इसके बाद आपके ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर में एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे आप लोगों को दर्ज करना होगा। जैसे ही आप दर्ज करेंगे उसके बाद आपको जो है यहाँ पे आपका कैप्चा कोड दिखेगा, ठीक है, सिक्योरिटी कोड जिसे हम कहते हैं। इसके बाद यहाँ पे आप लोग फिल करने के बाद कैंसिल एप्लीकेशन में क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो सीधे हम इसमें देखते हैं कि किस तरीके से ओटीपी आता है। जहाँ तक है अभी, हाँ ये देखिए ओटीपी जो है वो आ चुका है, यहाँ पे देख सकते हैं। इसको हम लोग देखेंगे, कॉपी करेंगे, रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उसी में ओटीपी आएगा और ईमेल आईडी में भी जो है आपका ओटीपी आ जाएगा, ठीक है। तो अब सीधे हम लोग कैंसिल एप्लीकेशन में क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे देखिए प्रोसेसिंग हो रही है और इसके बाद आपका सीधे जो है एप्लीकेशन वो कैंसिल हो जाएगा। फाइनली जो है आपका कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो इसके बाद आपको दोबारा से रजिस्ट्रेशन करना होगा, उसके बाद लॉगिन करेंगे। वो पूरी प्रोसेस आपको जो वीडियो है इस पे बना रखी है, तो आप लोग डिस्क्रिप्शन में जाके अच्छे से अपने डॉक्यूमेंट्स को चेक करने के बाद यही फॉर्म को आप लोग फिल कर सकते हैं, ठीक है। उसी नंबर से, उसी ईमेल आईडी से, ठीक है, सारी जानकारी आपको पता चल गई होगी, ठीक है। तो वीडियो आपको पसंद आया, समझ में आया, अगर आपको हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।